हमने देखा कि अधिकृत पूंजी और निर्गमित पूंजी आपस में किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न है। इसी तरह हम देखते हैं कि अधिकृत पूंजी और चुकता पूंजी किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न है। आइए इसमें हम अंतर जानते हैं।
अधिकृत पूंजी एवं चुकता पूंजी में अंतर। अधिकृत पूंजी आशय के आधार पर पार्षद सीमा नियम में उल्लेख की गई पूंजी को अधिकृत पूंजी कहते हैं और चुकता पूंजी का वह भाग जिसका भुगतान कंपनी को प्राप्त हो गया है, चुकता पूंजी कहलाती है। अधिकृत पूंजी का निर्धारण कंपनी की वर्तमान एवं भावी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर किया जाता है, जबकि चुकता पूंजी का निर्धारण कंपनी की वर्तमान आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर किया जाता है। घोषणा के आधार पर अधिकृत पूंजी की घोषणा कंपनी के पार्षद सीमा नियम में की जाती है, जबकि चुकता पूंजी की घोषणा पार्षद सीमा नियम में नहीं की जाती है। अधिकृत पूंजी के आधार पर स्टाम्प ड्यूटी निर्धारित की जाती है, जबकि चुकता पूंजी के आधार पर स्टाम्प ड्यूटी निर्धारित नहीं की जाती है। अधिकृत पूंजी के आधार पर पंजीयन शुल्क निर्धारित होती है, जबकि चुकता पूंजी के आधार पर पंजीयन शुल्क निर्धारित नहीं होता है। अधिकृत पूंजी की मात्रा के आधार पर अधिकृत पूंजी चुकता पूंजी से अधिक हो सकती है, जबकि चुकता पूंजी अधिकृत पूंजी से अधिक नहीं हो सकती है।
तो हमने देखा कि अधिकृत पूंजी और चुकता पूंजी किस प्रकार एक दूसरे से अलग-अलग है। अब अगर हम बात करें पूंजीगत संचय और संचित पूंजी, सुनने में दोनों जो शब्द हैं वो एक से लगते हैं, पूंजीगत संचय और संचित पूंजी, लेकिन वास्तव में इनमें काफ़ी डिफरेंस है, काफ़ी अंतर है। आइए देखते हैं पूंजीगत संचय और संचित पूंजी किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न है।
पूंजीगत संचय एवं संचित पूंजी में अंतर। अर्थ के आधार पर पूंजीगत संचय सामान्य लाभों को छोड़कर अन्य पूंजीगत लाभों से बनाया गया संचय ही पूंजीगत संचय कहलाता है, जबकि संचित पूंजी कंपनी द्वारा न मांगी गई पूंजी का वह भाग है जिसे कंपनी के समापन पर ही मांगा जाता है। प्राप्ति के आधार पर पूंजी संचय लाभ का वह भाग है जिसकी प्राप्ति हो चुकी है, जबकि संचित पूंजी पूंजी का वह भाग है जिसकी प्राप्ति कंपनी के जीवन काल में संभव नहीं है। प्रस्ताव के आधार पर पूंजीगत संचय के निर्माण के लिए किसी विशेष प्रस्ताव की आवश्यकता नहीं होती, जबकि संचित पूंजी के लिए एक प्रस्ताव का पास किया जाना आवश्यक होता है। उपयोग के आधार पर पूंजीगत संचय का उपयोग कंपनी की पूंजीगत हानि को पूरा करने के लिए किया जाता है, जबकि संचित पूंजी कंपनी के समापन में ही उपयोग में लाई जा सकती है। लेखों के आधार पर पूंजी संचय को हिसाब की पुस्तकों में लिखा जाता है तथा इसे चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दर्शाया जाता है, जबकि संचित पूंजी का लेखा नहीं किया जाता है।
तो हमने देखा कि संचित पूंजी और पूंजीगत संचय में काफी भिन्नता है। अब अगर हम एक नए बिंदु की बात करें जिसे हम कह सकते हैं कि कंपनी के स्थिति विवरण में अंश पूंजी और ऋण पत्रों का प्रस्तुतिकरण किस प्रकार किया जाता है। हमने अंश पूंजी के बारे में जाना कि ये अधिकृत पूंजी, निर्गमित पूंजी, याचित पूंजी, अयाचित पूंजी कई भागों में बटी हुई होती है। लेकिन वास्तव में जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं, पहले जब हम बैलेंस शीट बनाते थे तो वहाँ पर लायबिलिटी साइड में हम पूंजी को लिखते थे, लेकिन यहाँ पर हमको कंपनी अधिनियमों को ध्यान में रखते हुए बैलेंस शीट का निर्माण करना है। तो आइए एक फॉर्मेट देखते हैं जिसके अंतर्गत हम देखेंगे कि कैपिटल जो इतने अलग-अलग टाइप की होती है, इतने अलग-अलग प्रकार की पूंजी होती है, उसको हम कहाँ पर स्थिति विवरण में कैसे दर्शाते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो स्थिति विवरण है इसमें हम authorised share capital, issued share capital, subscribed share capital, called up share capital, uncalled up share capital, paid up share capital, सबका विवरण हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं ऑथराइज्ड share capital और इसके अंतर्गत हम हमारे पास जो शेयर होते हैं, जैसे कि पहले भी हमने देखा कि दो भागों में बटे होते हैं, इक्विटी शेयर और प्रेफरेंशियल, दो तरह के शेयर होते हैं। तो यहाँ पर हम ऑथराइज्ड share capital हमारी कितनी है, वो कितने इक्विटी शेयर और कितने प्रेफरेंशियल शेयर में बटी हुई है, उसका विवरण हम अलग-अलग करते हैं। साथ में आप यहाँ पे देख रहे हैं हम ये भी उल्लेख करते हैं कि एक जो इक्विटी शेयर है वो कितने रुपए का है, एक जो प्रेफरेंशियल शेयर है वो कितने रुपए का है। उसके बाद सेकंड स्टेप में हम देखते हैं कि इशूड share capital यानी निर्गमित पूंजी क्या है। इसमें भी हम अलग-अलग कर देते हैं कि ये जो निर्गमित पूंजी है इसमें इक्विटी शेयर यानी कि समतांश कितने हैं और प्रेफरेंशियल शेयर यानी कि पूर्वाधिकार अंश कितने हैं। उसके बाद हम यहाँ पर प्रविष्टि करते हैं सब्सक्राइब जो share capital है उसके बारे में भी हम एंट्री कर देते हैं कि टोटल सब्सक्राइब share capital क्या है, कितनी उसकी अमाउंट है। उसके बाद हम देखते हैं कि कॉल्ड अप कैपिटल कितनी है, कितनी पूंजी मांगी गई, इक्विटी और प्रेफरेंशियल मिला के कितनी पूंजी मांगी गई। फिर हम लिखते हैं यहाँ पर पेड अप share capital, इस मांगी गई share capital में से कितनी पेड हो गई, कितनी आ, मिल गई है, इसका हम उल्लेख यहाँ पर करते हैं। इसमें हमको ध्यान रखनी होगी बात है कि इसमें से हमको कॉल्स इन एरियर, जिसके बारे में हम आगे विस्तार से जानेंगे, फिलहाल हम ये जान लेते हैं कि कॉल्स इन एरियर यानी कि पैसा मांगा लेकिन मिला नहीं, तो कॉल्स इन एरियर की अगर कोई अमाउंट है तो उसको हमको बहुत सावधानी से यहाँ पर माइनस कर देना है। और फॉरफिचर ऑफ शेयर की अगर कोई कंडीशन बनती है, फॉरफिचर ऑफ शेयर यानी कि अंशों का हरण, जिसके बारे में हम आगे विस्तार से जानेंगे, अगर फॉरफिचर ऑफ शेयर्स की कोई कंडीशन बनती है तो उसको हमको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो इस प्रकार से पूंजी का जो पूरा स्ट्रक्चर होता है उसको हम कंपनी के स्थिति विवरण में दर्शाते हैं।
कंपनी अधिनियम 1956 की अनुसूची संशोधित चार भाग एक एवं कंपनी अधिनियम 2013 के अनुसार कंपनी का स्थिति विवरण अनुसूची तीन के भाग एक के अनुसार तैयार किया जाएगा, जो कि संशोधित अनुसूची चार भाग एक के समान ही होगी, जो कि इस प्रकार होगी। इसका फॉर्मेट हम यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ हम देखते हैं कि सबसे पहले यहाँ हम इक्विटी लाइबिलिटीज को लिखते हैं और उसके अंतर्गत हम शेयर होल्डर फंड्स को शामिल करते हैं और इसके अंतर्गत हम share capital, reserve and surplus और money receive against share warrants यहाँ पर तीन, तीन मदों को शामिल करते हैं और इनके अमाउंट को हम करंट ईयर और प्रीवियस ईयर दोनों के आधार पर यहाँ पर एंट्री करते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि जो हम सेकंड बैलेंस शीट जो बना रहे हैं वहाँ पर जो share capital है रिवाइज शेड्यूल में जब हम ये बैलेंस शीट बनाएँगे तो हम ये देखते हैं कि जो बैलेंस शीट में हम share capital लिखते हैं और share capital के अंतर्गत जितने टाइप्स ऑफ कैपिटल हमारे पास, जितने टाइप्स ऑफ share capital है, जैसे ऑथराइज, इशूड और सब्सक्राइब, उन सबको हम अलग-अलग करके लिखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऑथराइज्ड कैपिटल हम लिखेंगे। अब ये जो ऑथराइज्ड शेयर है ये इक्विटी भी हो सकते हैं और प्रेफरेंशियल भी हो सकते हैं, तो इन दोनों को हम अलग-अलग करके लिखेंगे। उसके बाद हम इशूड कैपिटल लिखेंगे, वो भी इक्विटी और प्रेफरेंशियल में बटे होंगे। फिर हम सब्सक्राइब share capital लिखेंगे, ये भी हमारे इक्विटी और प्रेफरेंशियल शेयर में बटे हुए होंगे। और उसके बाद हम कॉल्ड अप कैपिटल लिखेंगे, यानी जितनी भी पूंजी यहाँ पर की राशि जितने अंशों पर मांगी गई उसकी अमाउंट हम लिखेंगे। फिर हम पेड अप कैपिटल लिखेंगे और फिर हम उसमें से माइनस करेंगे कॉल्स इन एरियर, और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो फॉरफिटेड हरण किए गए जो अंश है उनको हम यहाँ पर फिर ऐड करेंगे।
अब हमारा जो दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु है वो है अंशों का निर्गमन। अब हम पहुँचते हैं कंपनी के वास्तविक क्रियाकलाप पर। वास्तव में अभी तक हम कंपनी के बारे में जिन बातों का अध्ययन कर रहे हैं उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण बात होता है जिस पर कंपनी की पूरी आधारभूत संरचना टिकी हुई होती है वो है अंशों का निर्गमन। अब अगर हम बात करें अंशों के निर्गमन की, तो सबसे पहले अंशों का जो निर्गमन है उसको हम दो दृष्टिकोण से देखते हैं, दो व्यवस्थाओं के आधार पर बांटते हैं। पहला अंशों की निजी व्यवस्था द्वारा और दूसरा अंशों की सार्वजनिक व्यवस्था के अंतर्गत निर्गमन। यहाँ पर ये अंशों की जो व्यवस्थाएँ हैं इसके अतिरिक्त तीसरा एक प्रकार आता है, जबकि नगद के अतिरिक्त अन्य प्रतिफल के लिए अंशों का निर्गमन किया जाता है। ये निर्गमन किसी संपत्ति से संबंधित हो सकता है यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि अंशों की निजी व्यवस्था क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अंशों का निजी व्यवस्था के द्वारा निर्गमन किस प्रकार से होता है। कई बार कंपनी के जो संचालक मंडल होते हैं उनको ऐसा लगता है कि जनता में निर, प्रविवरण निर्गमन करने की ज़रूरत नहीं है, उनके पास जो शेयर है वो कंपनी के कर्मचारी या संचालक मंडल या फिर जो कंपनी के कर्मचारी या अधिकारियों के संपर्क में आने वाले लोग हैं, जैसे कि उनके मित्र हैं या उनके रिश्तेदार हैं, उनको अगर सूचना दे दी जाए तो वो ही इसके अंशों को खरीद लेंगे। इसके अंतर्गत हम कंपनी के जो अधिकारी कर्मचारी के मित्र और रिश्तेदार होते हैं उनके साथ साथ हम एनआरआई और कई वित्त संस्था जैसे एलआईसी, यूटीआई, आईसीआईसीआई और इसके साथ अन्य साख और वित्त के जो संस्थान होते हैं उनमें भी अंशों को बेचने का कार्य किया जाता है। यहाँ पर क्योंकि जनता को आमंत्रित नहीं किया जा रहा है तो मुख्य प्रविवरण जो होता है उसको निर्गमित करने की आवश्यकता नहीं होती है, उसके स्थान पर स्थानापन्न प्रविवरण से भी काम चलाया जा सकता है। इसी के अंतर्गत एक और व्यवस्था के बारे में हम जानते हैं जिसे हम कहते हैं समता अंशों का स्वैट निर्गमन। वास्तव में स्वैट निर्गमन एक ऐसी विधि होती है जिसके अंतर्गत कंपनी अपने ही कर्मचारियों और अधिकारियों को आमंत्रित करती है कि अगर वो चाहें तो कंपनी के जो अंश है उनको वर्तमान में उसी मूल्य पर ले सकती है जो उसका मूल्य पूर्व में निर्धारित किया गया था। अब आइए देखते हैं कर्मचारी स्टॉक विवरण क्या है। तो कर्मचारी स्टॉक जो होता है उसके अंतर्गत हम कर्मचारी स्टॉक को विकल्प के रूप में लागू करते हैं और इस योजना के अंतर्गत हम देखते हैं कि कंपनी अधिनियम जो संशोधित है 2000, कंपनी अधिनियम अधिनियम 2000 की धारा 215 ए के अंतर्गत ये पूरा नियम लागू किया गया है और इसके अंतर्गत ये माना गया है कि कंपनी के जो पूर्णकालिक संचालक है और अधिकारी हैं और कर्मचारी हैं उनको एक ऐसा विकल्प दिया जाए कि वो खुद ही कंपनी के जो अंश होते हैं उनको क्रय करें। वास्तव में ये जो पूरी प्रक्रिया है कि कर्मचारी अधिकारी को ही प्रेरित करना कंपनी के अंशों को क्रय करने के लिए, ये केवल इसी उद्देश्य पे आधारित है कि कंपनी में कर्मचारियों को बनाए रखना, स्थायित्व रखना, उनकी जो योग्यता है उसका पूरा का पूरा लाभ दे पाना या कर्मचारियों और अधिकारियों को कंपनी के प्रति आकर्षित करना। अब हम बात करें अंशों के निर्गमन के अगली प्रक्रिया की, जिसे हम कहते हैं सार्वजनिक निर्गमन। वास्तव में व्यवहारिक रूप से हम जिन पहलुओं का अध्ययन करेंगे अंशों के निर्गमन के संबंध में, वो सार्वजनिक निर्गमन प्रक्रिया का ही एक रूप है, जिसे पूरे स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया जाता है और फिर उसके आधार पर ही कंपनी जो होती है वो अपने अंशों का निर्गमन करती है। तो जब हम सार्वजनिक निर्गमन प्रक्रिया के अंतर्गत अंशों का निर्गमन करते हैं तो सबसे पहले जो इसका स्टेप होता है वो होता है प्रविवरण जारी करना, जिसके बारे में हम पहले भी जान चुके हैं। इस प्रविवरण के आधार पर जो कंपनी होती है वो जनता से आवेदन आमंत्रित करती है और दूसरा स्टेप ये होता है कि जनता इन अंशों को खरीदने के लिए आवेदन कंपनी के समक्ष प्रस्तुत करती है। अब कंपनी को ये देखना होता है कि किन अंशधारियों को कंपनी के अंश आवंटित किए जाने हैं और किन अंशधारियों को नहीं किए जाने हैं। तो कंपनी जिन अंशधारियों को चाहे उनको अपने अंश जो है वो अलॉट कर सकती है, आवंटन कर सकती है। तो तीसरी ये प्रक्रिया होती है अंशों के आवंटन की। अब अंशों का जो मूल्य है वो कंपनी एक साथ नहीं लेती, टुकड़े टुकड़े में लेती है। जैसे हमने पहले के उदाहरण में भी देखा था कि अगर दस रुपए का एक अंश है तो वो एक साथ नहीं मांगा जाएगा, उस दस रुपए को कई टुकड़ों में मांगा जाएगा। तो उसके बाद आवंटन के बाद कंपनी याचनाओं को प्रारंभ करती है। जैसे जैसे उसको जरूरत पड़ती जाती है वैसे वैसे कंपनी प्रथम याचना, द्वितीय याचना और फिर तृतीय याचना के आधार पर जो पूंजी की राशि होती है उसको मांगती है। तो कुल मिलाकर ये जो सार्वजनिक निर्गमन की प्रक्रिया है ये स्टेप बाय स्टेप चलती है। अब अगर हम बात करें अंश प्रमाण पत्र की, तो जबकि कंपनी ने प्रविवरण निर्गमित कर दिया, जनता ने आवेदन दिया कंपनी को अंशों को खरीदने के लिए, कंपनी उन आवेदनों को स्वीकार करती है और उनको अपने अंश बेच देती है। जब कंपनी जनता में अपने अंश बेचती है तो कोई ना कोई प्रमाण होना चाहिए इस बात का कि उस कंपनी के अंश किसी व्यक्ति के पास है। वो जो व्यक्ति है जिसने कंपनी के अंश खरीदे हैं वो उस कंपनी का अंशधारी है। इस बात को प्रमाणित करने के लिए कंपनी उन अंशधारियों को जो प्रमाण पत्र प्रस्तुत करती है, इसी को हम कहते हैं अंश का प्रमाण पत्र। क्योंकि लिखित में होता है ये, तो इस पर जो अंशधारी होते हैं उनका नाम, पता और उसके बारे में जो आवश्यक जानकारी होती है वो दी जाती है और उसको प्रमाणित करने के लिए जो कंपनी का जो संचालक होता है, कंपनी का जो मुख्य अधिकारी होता है, उसकी कंपनी की सील होती है, उसके हस्ताक्षर होते हैं और साथ-साथ में बहुत सावधानी से इस बात का उल्लेख होता है कि अंश जो है वो किस तरह के हैं, समता अंश है या पूर्वाधिकार अंश है, अंशों की जो राशि है वो कितनी है और भुगतान उस पर किस प्रकार किया जाना है। तो इन सभी बातों का उल्लेख करते हुए यहाँ पर अंश प्रमाण पत्र जो कंपनी के अंशधारी होते हैं उनको जारी किया जाता है।
अब अगला बिंदु अगर हम देखें कि अंशों के निर्गमन के लेखे कैसे किए जाते हैं, जब हम व्यवहारिक रूप से जनरल एंट्री पोस्टिंग करेंगे तो वहाँ पर हम कौन-कौन से कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखेंगे, कौन-कौन से नियम को फॉलो करते हुए हम जनरल एंट्री पास करेंगे, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि अंशों का जो निर्गमन है वो तीन तरह से होता है। कौन-कौन से तीन तरह से? एक मुश्त होता है, जैसे मैंने उदाहरण दिया कि दस रुपए का एक अंश है तो पूरा का पूरा दस रुपए एक साथ मांग लिया जाए। दूसरा होता है किस्तों में, यानी कि उस दस रुपए को कई किस्तों में मांगा जाए, पहले दो रुपए, फिर तीन रुपए, फिर दो रुपए, फिर तीन रुपए, ऐसे करके दस रुपए मांग लिए जाए। तीसरा जो होता है वो नगद के अतिरिक्त अन्य प्रतिफल, यानी यहाँ पर पैसे की बात ही नहीं आती, यहाँ पर संपत्ति के बदले शेयर्स दे दिए जाते हैं या अन्य किसी प्रतिफल के आधार पर अंशों का निर्गमन किया जाता है। इन तीनों ही दशाओं में चाहे एक मुश्त राशि प्राप्त की जाए, चाहे किस्तों में राशि प्राप्त की जाए या नगद के अतिरिक्त अन्य प्रतिफल हो, तीनों ही दशाओं में तीन तरह से अंशों को निर्गमित किया जाता है, सममूल्य पर, प्रीमियम पर और बट्टे पर। अगर एक मुश्त राशि प्राप्त होती है तो वो सममूल्य पर भी प्राप्त अंशों के निर्गमन से प्राप्त हो सकती है, बट्टे पर भी निर्गमन किया जा सकता है, प्रीमियम पर भी निर्गमन किया जा सकता है। दूसरा, अगर किस्तों में हम राशि लेना तय करते हैं तो वो भी सममूल्य पे हो सकता है, प्रीमियम पे हो सकता है और बट्टे के आधार पे हो सकता है। तीसरा, रोकड़ के अतिरिक्त अगर अन्य प्रतिफल से अंश दिए जा रहे हैं तो वो भी सममूल्य पे हो सकता है, प्रीमियम पे हो सकता है और बट्टे पे भी हो सकता है। तो ये पूरी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत अंशों का निर्गमन किया जाता है। अब जब हम बात करते हैं एक मुश्त राशि प्राप्त होने की, तो किस तरह से अंशों की संपूर्ण राशि एक मुश्त प्राप्त होती है, आइए एक उदाहरण के तौर पे देखते हैं। मान लीजिए एबीसी कंपनी लिमिटेड ने दस हजार समता अंश दस रुपए प्रति अंश के आधार पर निर्गमित किए, अंशों पर संपूर्ण राशि एक मुश्त प्राप्त हो गई। कहने का मतलब ये है कि ये जो दस रुपए है दस हजार अंशों पर, यानी कि एक लाख रुपए पूरा का पूरा एक साथ प्राप्त होता है। और जब ये एक मुश्त या एक साथ प्राप्त होने की बात आती है तो ये जो प्रविष्टियां होती है वो केवल आवेदन की ही होती है, आवेदन के प्राप्त होने की और आवेदन पर प्राप्त जो राशि है उसको अंश पूंजी खाते में हस्तांतरित करने की, और इन्हीं दो प्रविष्टियों के आधार पर ये पूरा का पूरा जो फॉर्मेट है अकाउंट इसके लेखांकन का कंपनी का, वो क्लोज हो जाता है। अब आइए कुछ ऐसे क्रियात्मक प्रश्नों को देखते हैं जिसमें एक मुश्त आधार पर अंशों को निर्गमित किया गया है।
एक कंपनी की अधिकृत पूंजी तीन लाख रुपए है, जो कि सौ रुपए वाले बारह प्रतिशत एक हजार पूर्वाधिकार अंश में एवं दस रुपए वाले बीस हजार समता अंशों में बटी है।
इनमें से कंपनी दस हज़ार समतांशों को निर्गमित करती है, जिनका संपूर्ण, जिनकी संपूर्ण रकम आवेदन पर दे थी। सभी अंश जनता द्वारा ले लिए गए एवं सभी रकम प्राप्त हो गई। आवश्यक पूंजी प्रविष्टि कीजिए। यहाँ हम देखते हैं कि जितनी अमाउंट अधिकृत पूंजी जो है अंशों पर जो मिलनी थी, वो पूरी की पूरी राशि इंस्टॉलमेंट में ना मिलकर एक साथ प्राप्त हो जा रही है। तो यहाँ पर इस कंडीशन में हम केवल दो एंट्री करेंगे, क्योंकि सारी की सारी राशि एप्लीकेशन के साथ प्राप्त हो गई। तो एप्लीकेशन के प्राप्त होने की एंट्री और उस सारी राशि को हम share capital अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो सेकंड हम एंट्री जो करेंगे वो इस आवेदन की राशि को share capital अकाउंट में ट्रांसफ़र करने की एंट्री करेंगे। तो फ़र्स्ट हमारी एंट्री होगी bank account debit to equity share application account और क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दस हज़ार समतांश है और एक अंश पे दस रुपए है तो ये एक लाख रुपए हम यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देंगे। और दूसरा इस एक लाख रुपए को हम इक्विटी share capital account में ट्रांसफ़र कर देंगे तो यहाँ पर हम जनरल एंट्री करेंगे। Equity share application account debit to equity share capital account और एक लाख से इसकी अमाउंटिंग करेंगे और नरेशन हम यहाँ पे लिख लेंगे being application money transfer to share capital account. अंशों पर प्राप्त आवेदन की संपूर्ण राशि को अंश पूंजी खाते में हस्तांतरित करने पर। परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। सीता लिमिटेड कंपनी ने पचास हज़ार समता अंश जो कि दस रुपए वाले थे निम्नांकित शर्तों पर निर्गमित किए। आवेदन पर एक रुपए, आवंटन पर चार और शेष प्रथम याचना पर सत्तर हज़ार शेयरों को खरीदने के लिए आवेदन प्राप्त हुए। बीस हज़ार अंशों के लिए जिन्होंने आवेदन किया था को आवंटन नहीं किया गया और उनकी आवेदन की राशि वापस कर दी गई। शेष अंशों को कंपनी द्वारा आवंटन किया गया। देय तिथि पर सभी राशियाँ प्राप्त हो गई। जनरल प्रविष्टियाँ दीजिए। यदि रोकड़ बही में सीधा लेखा किया जाए। इस प्रश्न की महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर हमको डायरेक्ट कैश बुक में पोस्टिंग करनी है। तो यहाँ जब हम जनरल एंट्री करेंगे तो हम ड्यू की एंट्री नहीं करेंगे, सिर्फ़ रिसीव की एंट्री हम यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम देखते हैं कि जब हमें एप्लीकेशन मनी मिली है जो कि एक रुपए है तो उसके लिए हम एंट्री करते हैं equity share application amount debit to equity share capital account और नरेशन हम यहाँ पर लिखेंगे being application money transfer to share capital account. Fifty thousand equity share है और एक शेयर पर एक रुपए आवेदन की राशि है तो फिफ्टी थाउज़ेंड रुपीज हम यहाँ पर अमाउंट कॉलम में ट्रांसफ़र कर देंगे। दूसरी हम जो एंट्री करेंगे वो अलॉटमेंट मनी रिसीव की करेंगे तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि फिफ्टी थाउज़ेंड शेयर पर अलॉटमेंट मनी जो है वो फोर रुपीज पर शेयर है। तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि यहाँ रोकड़ बही में सीधा लेखा करना है तो इस आधार पर हम क्योंकि जनरल में सिर्फ़ ड्यू की एंट्री करेंगे और share capital में ट्रांसफ़र की एंट्री करेंगे और रिसीव वाली जो एंट्री होंगी वो डायरेक्ट कैश बुक में होंगी। तो इस आधार पर हम जब जनरल एंट्री करेंगे तो फ़र्स्ट एंट्री हमारी होगी equity share application account debit to equity share capital account fifty thousand से, क्योंकि one rupees per equity share है, इसलिए फिफ्टी थाउज़ेंड से फ़र्स्ट एंट्री होगी। यहाँ हमको ध्यान में रखना है क्योंकि डायरेक्ट कैश बुक में पोस्टिंग है तो यहाँ पर हमको कैश रिसीव की एंट्री कहीं पे भी नहीं करनी है। सेकेंड अलॉटमेंट की एंट्री है तो अलॉटमेंट की हम सिर्फ़ यहाँ पे ड्यू की एंट्री करेंगे और रिसीव की एंट्री जो है वो हम डायरेक्ट कैश बुक में करेंगे, इसलिए यहाँ पर हम नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारी सेकेंड एंट्री हो जाएगी equity share allotment account debit to equity share capital account being allotment money due. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि फिफ्टी थाउज़ेंड शेयर्स पे चार रुपए अलॉटमेंट के हिसाब से दो लाख रुपए इसकी अलॉटमेंट मनी हम यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देते हैं। तीसरा, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा कि दस रुपए के शेयर थे और एक रुपये आवेदन पे, चार रुपए आवंटन पे हम दे चुके हैं और शेष जो है वो प्रथम याचना पर देना है तो दस में से पाँच हम यहाँ पर दे चुके हैं और पाँच रुपए जो है वो शेष बचता है। तो फिफ्टी थाउज़ेंड शेयर्स पे यहाँ पर हमको पाँच रुपए और देना है और एंट्री जो होगी वो होगी हमारी equity share first call account debit to equity share capital account being first call money due और ये फिफ्टी थाउज़ेंड इंटू फाइव यानी कि टू लाख फिफ्टी थाउज़ेंड से एंट्री हो जाएगी। अब क्योंकि हमको यहाँ पर कैश बुक में डायरेक्ट पोस्टिंग करने बोला है तो हमको यहाँ पे कैश बुक बनाना पड़ेगा। कैश बुक के डेबिट साइड में हम सारे रिसिप्ट जो हमको होते जाएँगे, रिसीव होते जाएँगे अमाउंट, उनकी एंट्री करते जाएँगे और क्रेडिट साइड में जो एक्सपेंसेस हैं हम उनकी एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम शेयर एप्लीकेशन की मनी रिसीव करते हैं तो जो फ़र्स्ट एंट्री होती है उसके अकॉर्डिंग हम एंट्री करते हैं यहाँ पर bank account debit to share application account. तो यहाँ हम तो यहाँ क्योंकि सत्तर हज़ार शेयर जो है वो खरीदे गए हैं तो और एक रुपए प्रति शेयर इनकी राशि थी, तो यहाँ हम जो फ़र्स्ट एंट्री करेंगे वो करेंगे टू शेयर एप्लीकेशन अकाउंट, क्योंकि जनरल एंट्री अगर हम पोस्टिंग करते हैं तो हमारी एंट्री होती है bank account debit to share application account. तो यहाँ पर हम बैंक या फिर कैश अकाउंट के डेबिट साइड में टू शेयर एप्लीकेशन अकाउंट लिखेंगे और सेवेंटी थाउज़ेंड से इसकी पोस्टिंग करेंगे। उसके बाद अलॉटमेंट जब रिसीव होता है तो हम एंट्री करते हैं bank account debit to share allotment account. तो यहाँ पर हम कैश अकाउंट के डेबिट साइड में लिखेंगे टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट और अलॉटमेंट की मनी जो है टू लाख वो लिखेंगे। और तीसरी जो हम एंट्री करेंगे वो हो जाएगी bank account debit to share first call account. तो बैंक अकाउंट यानी कि कैश अकाउंट के डेबिट साइड में हम लिखेंगे to share first call account. और क्रेडिट साइड में हम जो एंट्री दे रहे हैं, देख रहे हैं, वो एंट्री है जब हम शेयर एप्लीकेशन की रिसीव की जो एंट्री होती है।
Bank account debit, share application account debit, ये पूरा क्वेश्चन गलत है, इसको नहीं बनाना है। मोहन लिमिटेड की अधिकृत पूंजी दो लाख रुपए थी, जो दस रुपए वाले बीस हजार अंशों में विभक्त थी। कंपनी ने इनमें से दस हजार अंशों को निर्गमित किया, परंतु आवेदन केवल आठ हजार अंशों के लिए ही प्राप्त हुए। देय रकम इस प्रकार है, दो रुपए आवेदन पर, तीन रुपए आवंटन पर, दो रुपए प्रथम याचना पर और तीन रुपए अंतिम याचना पर देय है। आवश्यक पूंजी प्रविष्टियाँ कीजिए। यहाँ हम देख रहे हैं कि मोहन लिमिटेड की जो ऑथराइज्ड share capital है वो है दो लाख रुपए, यानी कि बीस हजार शेयर है और एक शेयर दस रुपए का है। लेकिन यहाँ दस हजार अंशों को निर्गमित किया गया है और आवेदन केवल आठ हजार अंशों के लिए ही प्राप्त हुए हैं, यानी कि जितने अंशों के लिए आवेदन प्राप्त हुआ है केवल उन्हीं अंशों को हम निर्गमित करेंगे और जो राशियां आएगी आवेदन, आवंटन और याचनाओं की, उनको हम आठ हजार अंशों से मल्टीप्लाई करके यहाँ पर उनकी एंट्री हम करेंगे। तो सबसे पहले हम जो दो एंट्री करेंगे वो हम अंश आवेदन की एंट्री करेंगे, जिसमें पहली एंट्री जो होगी वो अंशों के आवेदन की राशि प्राप्त होने पर होगी और दूसरी एंट्री उस प्राप्त राशि को पूंजी खाते में हस्तांतरित करने की होगी। तो फर्स्ट एंट्री हमारी होगी यहाँ पर bank account debit to equity share application account being application money receive on 8000 share, 8000 अंशों पर एप्लीकेशन के अमाउंट रिसीव हुई। अब क्योंकि एप्लीकेशन की जो अमाउंट है वो दो रुपए है तो 8000 को दो से मल्टीप्लाई करके eight into two sixteen thousand इसकी अमाउंट आएगी। इस प्राप्त राशि को हम share capital अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे तो हमारी सेकेंड एंट्री होगी equity share application account debit to equity share capital account being application money transfer to share application account. 16,000 से इसकी पोस्टिंग हम कर देंगे। थर्ड हम जो एंट्री करेंगे वो अलॉटमेंट की एंट्री होगी। पहले अलॉटमेंट की हम ड्यू की एंट्री करेंगे, फिर हम अलॉटमेंट के रिसीव की एंट्री करेंगे। तो अलॉटमेंट की ड्यू की एंट्री हम करेंगे equity share allotment account debit to equity share capital account being allotment money due on 8000 share. 8000 share पे अलॉटमेंट अमाउंट थ्री रुपीज के हिसाब से हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो 24,000 हम इसकी अमाउंट लिखेंगे। और रिसीव की जब हम एंट्री करेंगे अलॉटमेंट के रिसीव की, तो हम जनरल एंट्री करेंगे bank account debit to equity share allotment account और 24,000 से हम इसकी एंट्री कर देंगे।
उसके बाद हम फ़र्स्ट कॉल की एंट्री करेंगे तो फ़र्स्ट कॉल की भी हम इसी तरह से दो एंट्री करेंगे, एक ड्यू की और एक रिसीव की। Equity share first call account debit to equity share capital account being first call money due on 8000 share 8000 shares पे, क्योंकि फ़र्स्ट कॉल की जो अमाउंट है वो दो रुपए है तो eight thousand into two sixteen thousand इसकी अमाउंट हम यहाँ पे लिखेंगे। और ये जो राशि ड्यू हुई है अलॉटमेंट में, ये अब रिसीव होगी तो हम रिसीव की एंट्री करेंगे bank account debit to equity share first call account और सिक्सटीन थाउज़ेंड से हम इसकी एंट्री कर देंगे और नरेशन हम यहाँ पर लिख देंगे being first call money receive. Same to same इसी तरह से सेकेंड कॉल की हम एंट्री करेंगे, पहले ड्यू की और फिर रिसीव की। तो ड्यू की एंट्री हम करेंगे equity share second call and final, क्योंकि सेकंड ही फाइनल कॉल है, लास्ट जो अमाउंट बची थी पूरी की पूरी सेकंड कॉल पे मांग ली गई। Equity share second call, second and final call account debit to equity share capital account, और क्योंकि थ्री रुपीज है सेकंड कॉल पे तीन रुपए है तो eight thousand into three twenty four thousand हम इसकी एंट्री यहाँ पर कर देंगे और नरेशन हम इसका लिखेंगे being second and final call money due. अब इसके रिसीव की हम एंट्री कर लेंगे bank account debit to equity share second and final call account और नरेशन हम यहाँ पर लिखेंगे being second and final call receive. और इस तरह से जनरल एंट्री के अमाउंट कॉलम को हम क्लोज कर देंगे sixteen one lakh sixty thousand से। एक्स कंपनी लिमिटेड ने पचास रुपए वाले एट थाउज़ेंड अंशों एक्स कंपनी लिमिटेड ने पचास रुपए वाले आठ हज़ार अंशों के लिए आवेदन आमंत्रित करने के लिए प्रविवरण निर्गमित किए, जिन पर राशि निम्न प्रकार दी थी। पंद्रह रुपए आवेदन पर, पच्चीस रुपए आवंटन पर तथा दस रुपए याचना पर। इन सभी अंशों के लिए आवेदन पत्र प्राप्त हो गए। दो हज़ार अंशों के निर्गमन के व्यय भुगतान कर दिए गए। सभी आवश्यक जनरल प्रविष्टियाँ कीजिए। यहाँ हम देख रहे हैं कि 8000 जो है शेयर है, उनके लिए एप्लीकेशन हमने आमंत्रित किया है और उस पर जो राशि है वो एप्लीकेशन अलॉटमेंट और फ़र्स्ट कॉल की दी गई है और 2000 जो है वो अंशों के निर्गमन के व्यय का भुगतान करना यहाँ पर दिया गया है, जिसके हम लास्ट में एंट्री करेंगे। तो सबसे पहले हम एप्लीकेशन के रिसीव, एप्लीकेशन मनी के रिसीव की एंट्री करेंगे, जो होगी bank account debit to share application account. और देख रहे हैं हम यहाँ पर कि 8000 शेयर है और एप्लीकेशन पर एप्लीकेशन अमाउंट जो है वो 15 है, तो वन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड इसकी अमाउंट हो जाएगी, एट थाउज़ेंड इंटू फिफ्टीन। तो ये हमारी एंट्री फ़र्स्ट एंट्री हो जाएगी bank account debit to share application account. अब ये जो शेयर एप्लीकेशन अकाउंट अमाउंट हमको मिला है शेयर एप्लीकेशन पे, उसको हम जब share capital अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे तो हमारी एंट्री हो जाएगी share application account debit to share capital account और सेम अमाउंट आएगी यहाँ पे वन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड और जो नरेशन है वो हो जाएगा being application money transfer to capital account. अंशों पे प्राप्त आवेदन की राशि को अंश पूंजी खाते में हस्तांतरित किया। अब थर्ड पॉइंट जो बनता है वो हमारा है अलॉटमेंट का। तो अलॉटमेंट की पहले हम ड्यू की एंट्री करेंगे, फिर रिसीव की करेंगे। तो ड्यू की हम एंट्री करेंगे share allotment account debit to share capital account being allotment money due, आवंटन की राशि प्राप्य। और यहाँ पर जो हम अमाउंट लिखेंगे वो होगा 8000 थाउज़ेंड इंटू ट्वेंटी फाइव, क्योंकि हम वहाँ पे देख रहे हैं क्वेश्चन में कि ट्वेंटी फाइव रुपीज अलॉटमेंट पे रिसीव हो रहा है, तो 8000 थाउज़ेंड इंटू ट्वेंटी फाइव, तो टू लाख से हम यहाँ पर एंट्री करेंगे। और फोर्थ एंट्री में ये जो अलॉटमेंट ड्यू हुआ था अब वो रिसीव हो जाएगा। तो अलॉटमेंट जब रिसीव हो गया अलॉटमेंट मनी तो वहां पर हम एंट्री करेंगे bank account debit to share allotment account दो लाख से। अब इसी तरह से हम फर्स्ट एंड फाइनल कॉल की एंट्री भी कर लेंगे। तो पहले हम ड्यू की एंट्री करेंगे, share first call and final call account debit to share capital account. और क्योंकि यहाँ पर जो फर्स्ट कॉल है उसकी अमाउंट है टेन रुपीज, तो टेन से हम उसको मल्टीप्लाई करके eighty thousand, eight thousand into ten, eighty thousand हम इसकी अमाउंट यहाँ पर लिखेंगे ड्यू में। और नरेशन हम यहाँ पर लिखेंगे being first call and final call money due. और ये जो ड्यू हुआ है अब वो रिसीव हो जाएगा, तो हम उसकी एंट्री करेंगे bank account debit to share first and final call being first call and final call money receive. इस तरह से हम इसका नरेशन लिख देंगे, फर्स्ट पहली और अंतिम याचना की राशि प्राप्त होने पर, और अमाउंट जो होगी वो एटी थाउजेंड होगी। एक जो यहाँ पे नया पॉइंट आया है दो हजार रुपया जो अंशों के निर्गमन पर व्यय हुआ है उसकी हम यहाँ पे एंट्री कर देंगे। तो ये एंट्री होगी क्योंकि ये एक्सपेंस है तो सारे एक्सपेंसेस जो होते हैं वो डेबिट होते हैं, तो यहाँ पर हम एंट्री करेंगे expenses on issue of share account debit to bank, और नरेशन हम यहाँ पे इसका लिख देंगे being share issues expenses paid. अंशों के निर्गमन पर व्यय खाता डेबिट बैंक खाता से, और दो हजार रुपये इसकी राशि थी उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। और इस तरह से अमाउंट कॉलम को हम आठ लाख दो हजार रुपये से यहाँ पर क्लोज कर देंगे।